नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? और ये भर्ती निकली हुई है, देख लीजिए, कार्यालय मुख्य चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी अंबिकापुर जिला सरगुजा में। और दोस्तों विज्ञापन क्रमांक इतना है, संविदा भर्ती है ये, ठीक है, लेकिन अभी के डेट में संविदा भर्ती में भी बढ़िया पेमेंट आपको मिल रहा है। तो अगर आपने अभी तक कहना चाहिए कहीं पर जॉब आपका लगा नहीं है तो इस प्रकार से आवेदन को मिस नहीं करना चाहिए। चलिए इसका जो मेन पॉइंट है उसको पढ़ते हैं। आवेदन पत्र केवल पंजीकृत डाक स्पीड पोस्ट से कार्यालयीन कार्य दिवस समय दस से पाँच तक आमंत्रित किया जा रहा है। निर्धारित तिथि एवं समय तक आवेदन प्राप्त न होने पर डाक द्वारा विलंब के लिए विभाग जिम्मेदार नहीं होगा। तो 29 सितंबर 2023 शाम पाँच बजे तक यहाँ आवेदन स्वीकार किया जाएगा बोल रहा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। आवेदन फॉर्म की अंतिम तिथि 26 सितंबर 2023 की स्थिति में डाकघर में जमा होने पर 29 सितंबर 2023 शाम पाँच बजे तक स्वीकार किए जाएंगे। अर्थात 26 सितंबर तक अगर डाकघर में वो जमा है तो 29 सितंबर तक उसको स्वीकार किया जाएगा। आगे देखते हैं, प्राप्त आवेदनों की सूची का प्रकाशन, दावा आपत्ति आदि सबके लिए आपको जो है इस वेबसाइट पर विजिट करना पड़ेगा। आगे दोस्तों देख लेते हैं इसे पद क्या क्या है। ये प्रोग्राम है, ये पोस्ट नेम है, ये सैलरी है, ये पोस्ट है, U R, O B C, S C, S T, ठीक है। ये क्या है, इसका क्वालिफिकेशन है। और हमारे जो चैनल में बहुत सारे लोग जो है कंप्यूटर रिलेटेड ज़्यादा हैं। और चलिए जो महत्वपूर्ण पद है उसको देख लेते हैं। तो ये तो स्वास्थ्य विभाग का स्पेशल पोस्ट है, senior nursing senior nursing officer है, इकतीस हज़ार पाँच सौ पेमेंट है, एमएससी साइकेट्रिस्ट नर्सिंग अथवा बीएससी नर्सिंग। आगे बढ़ते हैं, आप यहाँ पर अपने हिसाब से पोस्ट यहाँ देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यहाँ नर्सिंग ऑफिसर का एक और पोस्ट है और ये देख लीजिए एनएमएचपी में है, सेक्रेटरियल असिस्टेंट तेरह हज़ार छः सौ पचास रुपये पेमेंट, दो पोस्ट है, मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक उपाधि के साथ कॉलेज प्लस एक साल का डिप्लोमा चाहिए और कुछ नहीं चाहिए। एक और देख लीजिए, ये भी है सेक्रेटरियल असिस्टेंट तेरह हज़ार छः सौ पचास रुपया, वही पेमेंट है, एक पद है और सेम योग्यता है। तेरह नंबर में देखिए एनएम है, दिव्यांग के लिए बहुत सारा इसमें आरक्षित है, ट्वेल्थ क्लास हो, twelfth passed, ANM passed with INC affiliate, मतलब इंडियन जो काउंसिल है, नेशनल काउंसिल, उसमें जो है ये रजिस्टर्ड होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं जूनियर सेक्रेटरियल असिस्टेंट, तो दोस्तों इसके लिए फिर ये ट्वेल्थ क्लास और कंप्यूटर का एक साल का डिप्लोमा, चार पद है। क्लास फोर के लिए दस हज़ार पेमेंट है और टेंथ क्लास है। आईडीएसपी लैब असिस्टेंट के लिए देख लीजिए, जीव विज्ञान विषय के साथ बारहवीं उत्तीर्ण एवं लैब में कार्य करने का अनुभव होना चाहिए। कुक एंड केक मेकर है, कुक एंड केक टेकर है, अठासी सौ लगभग पेमेंट है, एट्थ पास है, एट्थ पास है। तो दोस्तों ये सभी पोस्ट है और इसके साथ और है भी ना, स्टाफ नर्स है, एमपीडब्ल्यू है, जूनियर सेक्रेटरियल असिस्टेंट, फिर से यहाँ पर देख लीजिए बारह हज़ार पेमेंट है ये, ठीक है, छः पद यहाँ पर। क्लास फोर का पेमेंट कितना है, दस हज़ार है और टेंथ पास है। तो इतने सारे पोस्ट हैं। अब देखिए इसमें सबसे महत्वपूर्ण जो बातें हैं उसको हम यहाँ पर पॉइंट आउट करते जाएंगे। आयु सीमा होना चाहिए एक जनवरी 2023 से 18 वर्ष से और अधिकतम चौंसठ वर्ष से अधिकतम ना हो और सत्तर वर्ष चिकित्सीय चिकित्सकीय पद हेतु होना चाहिए। इच्छुक आवेदक एक से अधिक पद हेतु आवेदन पत्र प्रस्तुत करने पर निर्धारित प्रारूप में पदवार पृथक पृथक आवेदन प्रस्तुत करेंगे। शैक्षणिक योग्यता प्रमाण पत्र केवल मान्यता प्राप्त संस्था के ही मान्य होंगे। यह नियुक्ति संविदा आधार पर एक वित्तीय वर्ष के लिए होगी जो पूर्णतः अस्थायी होगी। दोस्तों जनरली होता है कि एक साल बाद फिर से क्या हो जाता है, वो नवीनीकृत हो जाता है, ठीक है। सरकार को ऐसे ही जो है डॉक्टरों की बहुत ज़्यादा कमी ही। चयन प्रक्रिया देख लीजिए, अनिवार्य शैक्षिक योग्यता का पचासी परसेंट लिया जाएगा और पंद्रह नंबर क्या है आपका अनुभव का है, ठीक है। और अगर आपका जो मार्कशीट ग्रेड में है तो ग्रेड इस प्रकार से आपका कन्वर्ट होगा, इसमें इसका कन्वर्जेशन भी दे दिया गया है। अनुभव दस बटे पंद्रह अंक और देख लीजिए अब इस प्रकार से अनिवार्य शैक्षणिक योग्यता है, इनका अनुभव है, देख सकते हैं ये अनुभव का प्राप्तांक पंद्रह अंक कुल सौ अंक मेरिट लिस्ट के आधार पर होगा। मतलब कि ये देख लीजिए पचासी पचासी परसेंट तो पंद्रह प्रतिशत की कौन सा है आपका अनुभव का है। अगर आपके पास अनुभव है तो जरूर यहाँ पर आप फीड कीजिएगा। कोरोना वैश्विक महामारी के दौरान छत्तीसगढ़ राज्य की शासकीय स्वास्थ्य सेवा में नियुक्ति एवं एक वर्ष में छह माह तक सेवा देने वाले अस्थायी स्वास्थ्य कर्मियों को दस बोनस अंक दिए जा रहे हैं। एवं समान स्थिति में नियुक्त संविदा कर्मचारी उन्हें अनुभव के अधिकतम पंद्रह अंक तक दिया जाना है। इस प्रकार एक ही कर्मचारी को दोनों अनुभव के अंक नहीं दिया जा सकता। यहाँ पर देख लीजिए, अंतिम चयन सूची निम्नांकित आधार पर बनाई जाएगी। सौ अंक है, पहला है शैक्षणिक योग्यता, दूसरा है अनुभव के अंक। शैक्षणिक योग्यता में अनुभव के संबंध में स्पष्टीकरण, विज्ञापन सारणी में उल्लेखित अनुसार ही शैक्षणिक योग्यता क्रमानुसार पात्र आवेदकों को अवसर प्रदान किया जाएगा। अनुभव अंक का लाभ लेने तो अभ्यर्थी को केवल पद से संबंधित कार्य करने पर ही अनुभव अंक लाभ प्रदान किया जाएगा, ठीक है। अर्थात जिस पद में आप फॉर्म डाल रहे हैं उस पद का आपके पास अनुभव होना चाहिए। तो ये सभी देख लीजिए, अनुभव के संबंध में यहाँ पर जानकारी दी गई है, इसको आप पढ़ सकते हैं। यहाँ पर देख लीजिए, सेक्रेटरियल असिस्टेंट पद हेतु बैचलर डिग्री के साथ एक वर्षीय डिप्लोमा उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। अनुभव बोनस अंक हेतु सारणी दो का अवलोकन करें। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, विज्ञापित पदों हेतु निर्धारित शैक्षणिक योग्यता पूर्ण होने के उपरांत ही किए गए कार्यों का कार्य अनुभव मान्य किया जाएगा। कंप्यूटर डिप्लोमा जो है, ये जो तीन जो पॉइंट है इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा। इन सभी से ये चार पॉइंट है, चार पॉइंट से ही जो कंप्यूटर डिप्लोमा होगा वही आपका जो है स्वीकृत होगा। आगे बढ़ते हैं, प्रतीक्षा सूची वगैरह तो आप देख लीजिएगा। और ये भर्ती के संबंध में सामान्य दिशा निर्देश, तो इसको आपके पढ़ने का काम है। तो यहाँ पर आवेदन का प्रारूप, चलिए इसको मैं एक, एक बार आपको बता देता हूँ। आवेदित पद का नाम, तो यहाँ पर पद का नाम लिख दीजिएगा। कार्यक्रम का नाम, तो ये प्रोग्राम है ना, ऊपर में आपने जो देखा प्रोग्राम, ये देख लीजिए, ये सब I D S P, N R C, ये सब क्या है, कार्यक्रम का नाम है। आवेदक का पूरा नाम हिंदी अंग्रेजी में लिख लीजिएगा। स्वहस्ताक्षरित पासपोर्ट साइज का फोटो, याद रखिए ना, फोटो आपको चिपकाना है, ठीक है, और उसके ऊपर आपको सिग्नेचर भी बनाना है, याद रखिए फोटो चिपका के आपको सिग्नेचर बनाना है। उदाहरण के लिए ये फोटो हो गया हमारा इस प्रकार से, और इसके ऊपर आपको क्या बनाना है, इस प्रकार से सिग्नेचर बनाना है, ठीक है। पिता का नाम, माता का नाम, जन्मतिथि, आयु एक जनवरी की स्थिति में आपको कैलकुलेट करना है, जाति, छत्तीसगढ़ के स्थानीय निवासी है या नहीं, तो इसमें हाँ ही लिखना। निवास प्रमाण पत्र अपना संलग्न करना। निवासी जिले का नाम, क्या आप निःशक्तता श्रेणी के हैं, यदि हाँ तो आपको प्रमाण पत्र संलग्न करना पड़ेगा। भूतपूर्व सैनिक स्थायी निवास का पूर्ण पता, वर्तमान व्यवहार का पता, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, ये सब तो फिल कर लेंगे। संबंधित काउंसिल का नाम यदि लागू हो, पंजीयन क्रमांक एवं दिनांक। कहने का तात्पर्य है जैसे एएनएम है या स्टाफ नर्स का भर रहे हैं तो उसमें किस काउंसिल में आप रजिस्टर्ड हैं, जैसे छत्तीसगढ़ है नर्सिंग काउंसिलिंग है, मध्य प्रदेश नर्सिंग काउंसिलिंग है, वो ऐसे टाइप से, ठीक है। तो उस काउंसिल में आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। रोजगार कार्यालय का जीवित पंजीयन यहाँ पर आपको लिखना है। शैक्षणिक योग्यता, तो शैक्षणिक योग्यता में देख, हाँ यहाँ पर एक कॉलम और छूट रहा है ना, क्रमांक, दिनांक, स्थान देख लीजिए ना। रोजगार रोजगार कार्यालय का जीवित पंजीयन, क्रमांक, दिनांक, स्थान, तो क्रमांक सी टी एस से शुरू होता है, दिनांक जिस डेट में आपने जो है ये किया है वो, और स्थान उस रोजगार कार्यालय का नाम रहे। शैक्षणिक योग्यता में उतनी ही योग्यता को लिखिएगा जितना कहना चाहिए मांगा गया है, उससे ज़्यादा भरने की जरूरत नहीं है। जैसे सेक्रेटरियल असिस्टेंट है तो ट्वेल्थ लिखिए, उससे ज़्यादा मत भरिए, अवश्य अनावश्यक चीज़ें यहाँ पर मत भरिए। अनुभव जो है ना सबसे महत्वपूर्ण है। अनुभव जो है आपके पास जो भी होगा थोड़ा बहुत, उसको यहाँ पर फील जरूर करना आप, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, क्या अभ्यर्थी के विरुद्ध दांडिक प्रकरण दर्ज है? हाँ नहीं, यदि हाँ तो अधिनियम एवं धारा प्रकरण क्रमांक एवं निर्णय की जानकारी उल्लेख करें। और अभी जो है छत्तीसगढ़ सरकार का जो नियम जारी हुआ है उसके हिसाब से अगर जैसे बलात्कार या फिर महिला उत्पीड़न संबंधी जो धारा में अगर नाम है आपका तो फिर इसके लिए सीधा पात्र हो जाएंगे। घोषणा पत्र का आप जो है साइन जरूर कीजिएगा, याद रहे ना, यहाँ जो हस्ताक्षर रहेगा और फोटो में जो हस्ताक्षर रहेगा और जितने भी प्रमाण पत्र है उन सब में हस्ताक्षर जो रहेगा वो सब मैच करना चाहिए। अब यहाँ पर जो जो चीज़ आपने सबमिट किया है वहाँ पर इस प्रकार से आपको टिक मार्क लगाना है। इसे आठवीं दसवीं की अंकसूची क्यों मांगा जा रहा है? आपका जन्म प्रमाण पत्र के लिए, ठीक है। अर्थात मैंने इसमें एक चीज़ को मिस कर दिया, इसको सुधार लेना। जैसे बारहवीं का यहाँ लगा रहे हैं तो दसवीं का भी लगाएंगे ना, दसवीं अनिवार्य है। कारण यह है दसवीं के अंक सूची में डेट ऑफ बर्थ रहता है, बारहवीं के में नहीं रहता, ठीक है। लेकिन जैसे जिसकी योग्यता दसवीं है तो दसवीं का ही डालिए, बारहवीं की जरूरत ही नहीं, क्योंकि दसवीं में जो है न्यूनतम योग्यता भी हो गया और इसमें दसवीं का अंक सूची में क्या रहता है, डेट ऑफ बर्थ भी आपका फिलेट रहता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अनिवार्य शैक्षणिक योग्यता, तो यहाँ पर आप जब राइट लगा देंगे। तो अर्हता अनुसार अनिवार्य शैक्षणिक योग्यता संबंधी डिग्री, डिप्लोमा, संबंधित काउंसिल का जीवित पंजीयन प्रमाण पत्र, यहाँ पर देख लीजिए ना, तीनों साल का लगाना है अगर कॉलेज लगा रहे हैं तो या डिप्लोमा लगा रहे हैं तो, ठीक है। सक्षम अधिकारी द्वारा प्रदत्त जाति प्रमाण पत्र, विशेष पिछड़ी जनजाति के हैं तो उसका प्रमाण पत्र, सक्षम अधिकारी द्वारा प्रदत्त निवास प्रमाण पत्र, सक्षम अधिकारी द्वारा प्रदत्त निःशक्तता प्रमाण पत्र आदि। स्वयं का पहचान के लिए आपको एक तो यहाँ पर कोई भी डॉक्यूमेंट लगाना है ना, ये चीज़ याद रखिएगा। रोजगार कार्यालय का जीवित पंजीयन प्रमाण पत्र आपको लगाना है, अनुभव प्रमाण पत्र की सत्यापित छाया प्रति लगाना है, अनापत्ति प्रमाण पत्र की सत्यापित प्रति अगर आप कहीं पर जॉब में ऑलरेडी हैं, अन्य प्रमाण पत्र यदि आवश्यक है तो आवेदनकर्ता के हस्ताक्षर, नाम, पता, जिला, ठीक है, और उसके बाद लिफाफा का प्रारूप, तो लिफाफा का प्रारूप भी यहाँ पर बहुत बढ़िया दे चुका है, ठीक है। प्रेषक में अपना नाम, आवेदित पद का नाम, कार्यक्रम का नाम, कार्यक्रम क्या है मैंने आपको बता दिया है, आवेदित पद का नाम, प्रति, इस प्रकार से आपको दोस्तों इसको क्या करना है, भेजना है। याद रखें ना, समस्त डॉक्यूमेंट आपका सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए और जितना भी सिग्नेचर है, चाहे वो फोटो में सिग्नेचर हो, डॉक्यूमेंट में सिग्नेचर हो, फॉर्म में सिग्नेचर हो, सबके सब होना चाहिए आपका स्वप्रमाणित होना ही चाहिए। और दोस्तों एक और मेरी आपको सलाह है, ये जो शुरू का जो जो आवेदन आप भेजेंगे ना, एक काम कीजिएगा, अपने सुरक्षा के लिए बाद में कहीं आपका आवेदन रिजेक्ट कर दे, इसलिए ये जो फर्स्ट पेज है और सेकंड पेज है और थर्ड पेज है, इन तीनों का दोस्तों फोटो कॉपी करा लेना आवेदन फॉर्म भरने के बाद, ठीक है। और उसके बाद इसको किसी भी जो गजेटेड ऑफिसर है या नोटरी है उससे एक बार अटेस्टेड करा के रख लेना, बाद में कहीं आवेदन रिजेक्ट कर देता है तो उस स्थिति में आपको ये एक उपाय रहता है। तो दोस्तों यहाँ पर फॉर्म आप जरूर सबमिट कीजिए, आपको फॉर्म भरने में कोई दिक्कत आ रही है तो मेरे को नीचे कमेंट कीजिए। Thank you, धन्यवाद।